India Post Payment Bank के इस नए अपडेट के अनुसार आप पहले के तरह लॉगिन और रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अब आपको सिम वेरिफिकेशन लॉगिन करना पड़ेगा IPPB में। अगर आप India Post Payment Bank के लगातार यूजर हैं तो आपको पता होगा पहले क्या होता था कि आप किसी के भी मोबाइल में सिम लगा दीजिए, अगर आपको India Post Payment Bank का एप्लीकेशन इस्तेमाल करना है तो बस ओटीपी की ज़रूरत होती थी, उसके बाद आप IPPB application को इस्तेमाल कर सकते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अर्थात India Post Payment Bank के खाते में जो भी आपका मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उसका सिम आपके फ़ोन में होना चाहिए, तभी आप India Post Payment Bank का IPPB application को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में IPPB application को अपडेट कर लेना है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हम अपडेट कर चुके हैं। तो चलिए इसे ओपन कर लेते हैं। India Post Payment Bank के एप्लीकेशन ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद अकाउंट नंबर आपको इंटर कर देना है, कस्टमर आईडी इंटर कर देना है, डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। इसके बाद जो भी आपके खाते में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आप यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे अपडेट भी दिया गया है, ensure that the SIM of IPPB register mobile number is active in this device. तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर का सिम आपके मोबाइल फ़ोन में होना चाहिए, तभी आप India Post Payment Bank का ऐप्स इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे सारा डिटेल हम यहाँ पे इंटर कर चुके हैं, account number, customer ID, date of birth. उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद एम पिन यहाँ पे आप सेलेक्ट कर लेंगे चार अंक का। इसके बाद यहाँ पे सेट एम पिन पे आप क्लिक कर देंगे। पहले रजिस्ट्रेशन करते समय ये सिक्योरिटी क्वेश्चन नहीं आता, लेकिन अब आपको सिक्योरिटी क्वेश्चन का आंसर भी देना पड़ेगा ताकि भविष्य में आपका पासवर्ड रीसेट करने में बहुत ही सहूलियत रहेगा। ये सब इजी है फिल करना, बस जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिएगा। पहला सिक्योरिटी क्वेश्चन है, what is the place of your birth, आपका जन्म कहाँ हुआ था वो आप इंटर कर देंगे, उस गाँव का नाम। उसके बाद दूसरे कॉलम में आपको फर्स्ट स्कूल आपका कौन सा था वो यहाँ पे आपको इंटर कर देना है, अपने स्कूल का नाम। उसके बाद तीसरे कॉलम में आपका फेवरेट फ्रेंड कौन है उसका नाम यहाँ पे आप इंटर कर देंगे। उसके बाद चौथे कॉलम में आपका फेवरेट टीचर कौन है उसका यहाँ पे आप नाम इंटर कर देंगे। बस यही सिक्योरिटी क्वेश्चन है। उसके बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे ओटीपी ले लिया जाएगा आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर से, इसीलिए आपके फ़ोन में सिम लगा होना चाहिए, रजिस्टर मोबाइल नंबर का सिम। उसके बाद रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। जो भी आप एम पिन दिए हुए हैं वो यहाँ पे इंटर कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका India Post Payment Bank का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। और अब आप India Post Payment Bank में फिंगरप्रिंट भी लॉक लगा सकते हैं। फिंगरप्रिंट से आप India Post Payment Bank के एप्लीकेशन को ओपन भी कर सकते हैं। फिंगरप्रिंट को एक्टिवेट करने के लिए थ्री लाइन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फिंगरप्रिंट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना। इसके बाद ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे, आपका फिंगरप्रिंट आप अपने फ़ोन में लगाएंगे, उसके बाद आपका फिंगरप्रिंट एक्टिवेट हो जाएगा। एक्टिवेट होने के बाद आप यहां से दोबारा फिंगरप्रिंट से भी आप ओपन कर सकते हैं। चलिए हम आपको एक बार ओपन करके दिखाते हैं। तो फिंगरप्रिंट आप अपने फ़ोन के डिवाइस में लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका फिंगरप्रिंट के द्वारा आपका ओपन हो जाएगा India Post Payment Bank का एप्लीकेशन। अगर इनमें से आपको कोई भी चीज़ समझ में नहीं आया होगा तो फिर से दोबारा से वीडियो देख सकते हैं। अगर तब पर भी प्रॉब्लम होता है तो आप नीचे comment कीजिए, फिर से दोबारा वीडियो बना। लेकिन वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं।